एक्शन हिरो सन्नी दिवल सिने मागरों में फिर से धाड रहे हैं। इस वीडियो में रिव्यू करेंगे सन्नी दिवल की नई रिलीज हुई मूवी गदर्टू। हैलो अब्रीबन वेल्कम तो न्यूस डैडी और आम यूर फ्रेंड शेतन सिंग चोहान। आल टाइम ब्लागबस्टर मूवी गदर्वन की सीक्वल रिलीज हो चुकी है। और सन्नी दिवल अपनी दहाड से दर्सकों को काफी मनोरंजन कर रहा है। गदर्टू के ट्रेलर से हमें पता चल गया था कि स्टोरी लाइन क्या होने वाली। वही सन्नी दियो अपने बेटे को चुडाने पाकिस्तान जाएंगे। और वही हुआ। अगर आपने गदर्वन नहीं देखी तो चिंदा मत कीजिए। गदर्वन टू में गदर्वन का फ्लैसबेक दिखाया है। और मुवी को फ्रस्ट आप में गदर्वन का फ्लैसबेक बार बार दिखाया जाता है। गदर्वन का फ्रस्ट आप सारे करेक्टर्स को एस्टैबलिस करने में और गदर्वन को फ्लैसबेक दिखाने में यानि स्टोरी बिल्डर करने में गया है। एक्षिल मूवी एक्षिन मूवी गदर 2 इंटरवल के बाद शुरू होती। गदर 2 की स्टूरी की अगर हम बात करें तो हमने गदर 1 में देखा था कि सनी दियॉल अपनी पत्नी को पाकिस्तान से वापस लेने जाते हैं गदर 2 में अपने बेटे जीते को वापस लेने जाते हैं और दोनों ही बार पाकिस्तान में जाकर गदर मचा कर आते हैं गदर 1 में एक बहुत ही फेमस सीन था जहां सनी दियॉल हैंड पंप उखाड कर दुश्मनों पर बारी परते हैं यही सीन को गदर 2 में लाना जरूरी था और उसको दुबारा दिखा दे तो रिडंडेंसी हो जाते हैं इस सीन को डारेक्टर ने बहुत खूब इसे दिखाया है अब इसका पूरा वेवरन मैं नहीं करूँगा किस्पाइलर हो जाए गदर 1 के गाने काफी फेमस हुए थे और आज भी गाया जाते हैं इसलिए मेकर्स ने गदर 1 के गानों को यहां रिपीट किया है मगर दिखाने का तरीका थोड़ासा डिफरेंट किया है अक्टिंग की बात करें तो सनी दियोर पूरी फिल्म में चाय है और उनकी स्क्रीन प्रेजेंस उनकी डायलोग डिलेवरी जैसे दामिनी या गाहल में थी और गदर 1 में भी गदर 2 में भी वही एनरजी वही जोष आज भी वरकरार अगर हम दूसरे एक्टर्स की बात करें तो गदर 1 में एक दमदार एक्टर सनी दियोर के सामने था विलन के रूप में जिनका नाम था अमरिश पुरी अब गदर 2 में विलन के रूप में मनिश वदावा उतने दमदार नहीं दिखे हैं मतलब अमरिश पुरी की बराबरी अगर हम करें तो ये विलन कुछ मैच नहीं हो रहा है रही बाद Amisha Patil की तो उनको स्क्रीन गदर टू में काफी कम मिली है मगर जितनी भी मिली है उन्होंने उसको पूरा सम्मान दिया है मतलब Amisha Patil also looks good and directing is also good in this movie अगर अब तक आप इस वीडियो में बने हुए हो तो प्लीज लाइक, share and subscribe कर दीजे तो हमें motivation मिलता रहे डारेक्टर अनिल शर्मा के बेटे उतकर शर्मा मुझे कुछ खास नहीं लगे फर्स्ट हाफ में उनके acting थोड़ी emotions में कुछ दमदार नहीं लगे सेकिंड हाफ में जब action scenes होते हैं तब मुझे कुछ रभाशाली लगे अनिल शर्मा का direction इस movie में भी काफी काफी अच्छा है screen play बिल्कुल tight है movie आपको बोर नहीं करेगी मिथुन का music अच्छा लगा लेकिन कुछ जगह उपर मुझे शोर काफी जगा जा है bombing और shelling और bomb फूपते हैं बंदू के चलती है कि वह मुझे ज़दा शोर गुल लगा तो अब बात कर लेते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट के मेरे हिसाब से movie में चार पॉजिटिव पॉइंट्स है और चार नेगेटिव पॉइंट्स है तो सबसे पहले बात करता है थोगधेटेव पॉइंट सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है सनी द्यूसरा पॉजिटीव पॉइंट है इसके डायलोग ऑर डायलोग डिलि काफी लंपी लगी इसको शॉट किया दसा नगीटिव पॉंट नंबर टू इस फिल्म में गाने गाने काफी है और कुछ गाने जरूरी नहीं थे नेगटिव पॉंट positive point overall rating की बात करें तो मेरे हिसाब से gather two is a complete family entertainer और इसको पूरी family के साथ आप देख पाऊगे कि इसमें ना तो कोई गाली है ना कोई nude scene है और ना ही कोई dialogue, ऐसे dialogues जो double meaning वाले हो, it's gather two is an action-packed सने देवल movie, definitely one time watch, मेरे तरफ से इस movie crew three star out of five, मिलते हैं अगले video में नई review और नई topics के साथ, thank you, have a nice time, bye-bye.